हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के IIT-JEE और NEET चैनल पे। जी हां, आज हम बात करने जा रहे हैं capacitor लेक्चर नंबर थर्ड, जहां पे चर्चा होगी combination of capacitors. देखो भाई, कहानी शुरू हो चुकी है बिल्कुल स्टार्टिंग से। Capacitors के बारे में बातें आप समझते हो, जानते हो, आपको पता है पैरेलल प्लेट capacitor होता क्या है, है ना, और उसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स वगैरह हर एक चीज, इवन एनर्जी डेंसिटी भी हमने फाइंड की है। तो भाई इसी capacitor को सर्किट में अब यूज करना है हम लोगों को, ठीक है। तो सर्किट में अगर इस capacitor को यूज करें तो भाई कैसे उसको सॉल्व करें, और अगर सपोज करो दो तीन capacitor एक साथ आ जाए तो उनको कैसे हम सिंप्लीफाई करें, आज के लेक्चर में हम सीखेंगे, ठीक है। सो मेरा नाम आशीष कपलेश, मैं पिछले छह सालों से जेईई एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूं। मोर देन 50,000 स्टूडेंट्स को मैं अभी तक पढ़ा चुका हूं, and now it's your turn. So मेरी कही हुई बातें आपके लिए काम की ही होगी, ठीक है। तो भाई नोट्स वगैरह बनाते हुए चलो, ठीक है। जो भी चीजें मैं यहां पढ़ा रहा हूं उनके नोट्स बनाइए, डीपीपी को सॉल्व कीजिए। डीपीपी सॉल्व करने के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, वहां से उसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, क्वेश्चन सॉल्व करो। कोई समस्या आएगी तो भाई उसका हम सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कराएंगे, जो अगेन आपको वेबसाइट पे ही मिल जाएगा। इसके अलावा बेटा आपको क्वेश्चंस करने हैं, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस करने हैं। मैं यहां पे आपको क्वेश्चंस करा रहा हूं, अलग अलग वैरायटी के क्वेश्चंस करा रहा हूं। इसके अलावा आपको प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि देखो एक बार पता चल जाए ना कि सवाल ऐसा है तो उसको क्या अप्रोच होती है सॉल्व करने की, तो वो अप्रोच मैं आपको बता रहा हूं। बाकी आप प्रैक्टिस करते रहो, ठीक है। तो क्वेश्चन बैंक आपको हमारी तरफ से अवेलेबल हो जाएगा, वेबसाइट पे जाके सारी चीजें मिल जाएगी आपको। तो बेटा प्रैक्टिस क्वेश्चंस कीजिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके पास होंगे नहीं होंगे तो मार्केट में मिल जाएंगे आपको, बुक्स वगैरह बहुत सारी मिल जाती है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करोगे पता चलेगा कि वो चैप्टर जो आप पढ़ रहे हो या जो टॉपिक आपने पढ़ा उस टॉपिक से कितने सवाल पिछले सालों में, कुछ सालों में पूछे गए हैं, और उसका वेटेज पता चलेगा आपको, पता चलेगा किस लेवल के क्वेश्चन उसके पूछे जा सकते हैं। तो ये सारी चीजें आपको खुद से करनी है बेटा, इस पे अपना 100% एफर्ट डाल देना है, एक भी चीज में मक्कारी मत करो। इसके अलावा जो आपको डाउट सॉल्विंग सेशन है वो चल रहे हैं, Ask Your Doubt में आप अपने डाउट पूछते हो, उनके समाधान आपको मिल जाते हैं। टेस्ट पेपर वाले पार्ट आपके लिए आ रहा है, और आपके गाइडेंस वगैरह हर एक चीज आपको समय पे मिलती रहेगी। तो ये हमारी जिम्मेदारी है, हम इसको पूरा करेंगे। ऊपर वाली जिम्मेदारी आपकी है, आप इसको पूरा कीजिए, और जब हम दोनों के एफर्ट्स मिलेंगे तो उसका नतीजा होगा आपका सिलेक्शन। जी हाँ बिल्कुल बेटा, आपका सिलेक्शन 100% मैं गारंटी लेता हूं, बट हाँ पैटर्न पे चिपक के चलना बढ़िया, मक्कारी मत करना। ये नहीं कि सर ये चैप्टर के क्वेश्चंस मैंने नहीं किए सॉल्व, मैं प्रीवियस ये क्वेश्चन नहीं किए, मैं डीपीपी नहीं किया, ऐसा नहीं। आपको प्रैक्टिस करनी है, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने, तो ही आपको फायदा मिलेगा, ठीक है। चलिए भाई, तो पेन और पेपर लेके तैयार हो जाओ बिल्कुल, क्योंकि शुरू करने जा रहे हैं हमारा आज का लेक्चर, जिसमें हम बात करेंगे combination of capacitors की। तो बेटा इससे पहले मैं कुछ बातें रिकॉल करा देता हूं पुराने लेक्चर की, जिससे कि आपको चीजें पता चलती रहे। हमने capacitor पढ़ा था, हमने बोला भाई एक ऐसा डिवाइस है जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर कर रहा था।
Capacitor के लिए हम डिफाइन करते हैं उसका कैपेसिटेंस। कैपेसिटेंस असल में उसकी टेंडेंसी है या फिर उसका मैं क्या बोलूं उसकी कैपेसिटी है to hold the energy. Capacitance को डिनोट किया जाता है कैपिटल सी से। बेटा अलग अलग कंडक्टर्स के लिए या फिर अलग अलग capacitors के लिए हम बात करें तो सबसे पहला हमने स्फेरिकल capacitor की बात करी। एक स्फेरिकल कंडक्टर हमने जब कंसीडर किया बेटा, स्फेरिकल capacitor नहीं बोलूंगा, कोई भी स्फेरिकल कंडक्टर था, उसके लिए हमने कैपेसिटेंस निकाला था four pi epsilon naught R, और ये आइसोलेटेड कंडक्टर था। क्या था बेटा? आइसोलेटेड। सेकंड वाला हमारे पास जो आया था वो आया था पीपीसी। पीपीसी बोले तो पैरेलल प्लेट capacitor. दिखने में कुछ इस प्रकार से लगता था, हमने बोला था सर्किट में लगाओगे तो ऐसा ही दिखना चाहिए। प्लेट्स के बीच का सेपरेशन डी होता है, प्लेट्स का एरिया ए होता है, इनके बीच में अगर एयर है तो कैपेसिटेंस का फॉर्मूला बनता था epsilon naught A upon D, याद आ रहा है। फिर मैंने अलग अलग केसेस बताए थे बेटा, जिसमें बोला था कि आपने इसमें डायइलेक्ट्रिक इंसर्ट कर दिया, तो अगर आपने पूरा स्पेस कवर कर दिया विद द डायइलेक्ट्रिक, तो यहां पे के यानी कि डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, है ना। यही होता अलग अलग केसेस। अगर capacitor के बीच का स्पेस हमने कंप्लीटली फिल कर दिया विद द डायइलेक्ट्रिक, अगर ये स्पेस कंप्लीटली फिल हो जाता है विद द डायइलेक्ट्रिक, तो C dash can be written as K times of epsilon naught A upon D, where D is the separation between the plates, A is the plate area, so it can be written as K times of C air. I think अभी हमें बात समझ आती है। किया था ना बेटा, इलेक्ट्रिक फील्ड और फोर्स वगैरह की बातें मैं नहीं करूंगा ज्यादा, क्योंकि मुझे अभी कैपेसिटेंस से मतलब है। इसके अलावा फिर मैंने अलग अलग केसेस लिए थे बेटा, जिसमें एक बोला था एक केस कुछ इस प्रकार से आएगा कि जिसमें आधे पार्ट में आपके डायइलेक्ट्रिक भर रखा है, बाकी के पार्ट में क्या है, एयर है। तो मैंने बोला साहब बस इतने से पार्ट में ही हमने क्या किया, डायइलेक्ट्रिक को फिल किया, इसके अलावा बाकी सारे पार्ट में क्या है, एयर है। तो इसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ए, यहां पे कौन है, एयर है। तो बेटा अगर पूरा सेपरेशन डी है, क्या बोलूं मैं बेटा, अगर पूरा सेपरेशन यहां पे डी है और डायइलेक्ट्रिक का सेपरेशन यहां पे टी है, तो ये बचा हुआ लेंथ हो जाएगा डी माइनस का टी। इस केस में बेटा कैपेसिटेंस आया था, आपको याद हो, epsilon naught A upon D minus T upon dielectric constant of the air plus T upon dielectric constant of the medium. Air का डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वन होता है बेटा, तो सी डैश आना था epsilon naught A upon T by K plus का डी माइनस का टी। फिर ऐसे ही हमने बोला था भाई अलग अलग थिकनेस के अगर डायइलेक्ट्रिक को इंसर्ट करते चलें तो उसके हिसाब से फॉर्मूला हमारा डिफाइन होता था। सेकंड केस आया था जिसमें हमने एरिया को स्पेसिफाई किया था बेटा, हमने बोला था कि यार आधे एरिया में डायइलेक्ट्रिक भर दें तो क्या होता है, ठीक है। अगला केस आपको याद हो, एक तो ऐसा वाला था जिसमें अलग अलग डायइलेक्ट्रिक भरे पड़े थे, उसका मैं आंसर बताऊं क्या तुम लोगों को, जरूरत तो नहीं थी ना यहाँ पे।
इसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K3 था और थिकनेस T3। सिमिलरली यहाँ पे भी आना था बेटा, इसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट अगर K2 है और इसकी थिकनेस T2 थी, और पहले वाले के लिए भी अगर हम बात करें तो इसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K1 होना था, थिकनेस T1 होती थी। ऐसे केस में अगर कैपेसिटेंस मुझे डिफाइन करना होता था तो मैं डिफाइन करता था इसको एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन बेटा डी की जगह T1 by K1, T1 by K1, फिर T2 by K2, फिर T3 by K3 की कहानी हमारी चलती हुई चाहती थी और इसमें कोई समस्या थी भी नहीं हम लोगों को, बढ़िया सब कुछ अच्छा अच्छा चल रहा था, खुशहाल जिंदगी जी रहे थे हम लोग। अगला केस आता था जिसमें कि उन्होंने बोला कि भाई साहब अभी तक तो आप थिकनेस का बंटवारा कर रहे थे, क्यों ना डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को मैं कुछ ऐसे भरूं, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को मैं कुछ ऐसे भरूं कि तुम्हारा आधा एरिया भर जाए और बाकी पार्ट में हवा रह जाए। बेटा यहाँ पे देखो सेपरेशन का बंटवारा नहीं हुआ, बंटवारा हुआ है एरिया का। इस बार एरिया का बंटवारा किया, यहाँ पे एरिया A1, ये खाली बचा हुआ एरिया A2, थिकनेस के साथ कोई छेड़खानी नहीं की। बेटा ऐसे केस में जब हम फॉर्मूला डिफाइन करते थे then the formula is given by epsilon naught by d, क्योंकि इसके साथ तो कुछ छेड़खानी नहीं की, किसके साथ किया परेशान हमने, एरिया को। तो यहाँ पे लिखेंगे K1 A1 plus K2 A2। अब बाई चांस अगर A2 हमारा यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे सेकंड वाले पार्ट में एयर आ जाए तो बेटा K2 का वैल्यू कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। इसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K2 ले लिया, इसका हमने K1 ले लिया। <clears throat> अलग अलग मीडियम के लिए डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू आपको पता होगी। एयर के लिए याद रख लेना 1 होती है, बाकियों के लिए आपको दे देगा वो क्वेश्चन में। सो डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक एयर के लिए याद रखो वो 1 होती है, बाकियों के लिए आपको डिफाइन करके देगा। एयर के लिए, वैक्यूम के लिए, सबके लिए 1 होती है, ठीक है। एयर हो या वैक्यूम हो सबके लिए 1 होती है, बाकियों के लिए आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, तो इनको लेके ज्यादा परेशान मत होना। बहुत शानदार। तो बेटा आपने capacitor को समझा, आपने देखा कि भाई एक सिंगल capacitor आता है तो उसकी कैपेसिटेंस कैसे निकाली जाती है। लेकिन सर इस capacitor को तो हम सर्किट में इस्तेमाल करेंगे, बिल्कुल करेंगे सर इसको सर्किट में इस्तेमाल। तो सपोज करो यहाँ पे इस सर्किट में इस capacitor का इस्तेमाल किया, सर्किट में जो यहाँ पे बैटरी लगे उसका पोटेंशियल V है, तो बेटा इस पोटेंशियल की वजह से इस पे कुछ चार्ज आएगा। मान लीजिए इस पे चार्ज Q आया, तो बेटा इसका कैपेसिटेंस इज गिवन बाय, बोलो तो capacitance is given by, is it Q by V बेटा, क्योंकि Q इक्वल्स टू CV होता है तो C equals to Q by V हो जाएगा, पता है ना बेटा। वहीं पे अगर सिनेरियो बदल दिया जाए और यहाँ पे अब दो capacitor दे दिए जाए तो क्या करोगे फिर बताओ भाई। सर्किट का कैपेसिटेंस यहां पे तो आपने बता दिया, इसका कैपेसिटेंस हो जाएगा Q बाई V। यहां क्या करोगे, यहां क्या करोगे सर, ये तो दो दो capacitor आ गए है ना। तो अगर मैंने इसको बैटरी से लगाया V वोल्टेज की, अगर मैंने इसको बैटरी से कनेक्ट किया V वोल्टेज की, तो बेटा यहां से सीधी बात है करंट का फ्लो होता है, करंट का फ्लो होने की वजह से इसके ऊपर कुछ चार्ज आएगा Q1, इसके ऊपर कुछ चार्ज आएगा Q2, आएगा कि नहीं आएगा बोलो हाँ कि ना।
पहले एक सिंगल capacitor था बेटा, capacitor को बैटरी से जोड़ा तो बैटरी क्या करेगी? सप्लाई करेगी चार्ज का, करंट का सप्लाई। अरे यार करेगी ना। <clears throat> अब उसकी वजह से क्या होता है सर, एक capacitor को जैसे जैसे चार्ज मिलता गया उसने चार्ज को स्टोर कर लिया। यही तो कर रहा है capacitor. Capacitor कर क्या रहा है? यही तो कर रहा है भाई। जैसे इसको करंट मिलता है या चार्ज का फ्लो होता है, भाई सीधी सी बात है, यहां पे बैटरी क्या कर रही है भाई? बैटरी खुद से चार्ज तो नहीं देती ना। क्यों बच्चे, बैटरी खुद से चार्ज तो नहीं देती ना? तो किसी के दिमाग में यह ख्याल तो नहीं आ रहा कि सर यहां से बैटरी चार्ज दे रही है पॉजिटिव वाला और ये पॉजिटिव इधर इकट्ठा हो रहा है जा जाके? बोलो तो, ऐसा दिमाग में ख्याल तो नहीं आ रहा किसी के? भैया बैटरी खुद से कुछ नहीं करती, बैटरी सिर्फ सर्कुलेट करती है। बैटरी क्या करेगी? यहां से पॉजिटिव चार्ज निकालेगी, यहां से देखो इनिशियली ये प्लेट हमारी न्यूट्रल है, और जब ये प्लेट हमारी न्यूट्रल होती है ना बेटा, उस टाइम पे capacitor होता है न्यूट्रल capacitor या फिर डिस्चार्ज capacitor जो है ना, न्यूट्रल है। जैसे मैंने इसको बैटरी से लगाया बेटा, जैसे मैंने इसको बैटरी से यहां से स्विच को क्लोज करके कनेक्ट किया, ये बैटरी क्या करती है, यहां से ये नेगेटिव टर्मिनल देखो बेटा, ये पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव, यहां से पॉजिटिव चार्ज निकाल के इधर डाल देगी, यहां से पॉजिटिव चार्ज निकाल के इधर डाल देगी, यहां से पॉजिटिव चार्ज निकाल के इधर डाल देगी, या फिर पॉजिटिव चार्ज के साथ खेलना मुश्किल है सर, यहां से इलेक्ट्रॉन निकाल के इधर ट्रांसफर कर देगी, यहां से ये भी क्या है, कंडक्टर है सर। क्या इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं? बिल्कुल साहब होते हैं। ये भी कौन है? कंडक्टर। बेटा दोनों प्लेट्स कंडक्टर है। तो जैसे बैटरी आपने कनेक्ट की, बैटरी क्या करता है, यहां से इलेक्ट्रॉन निकालता है, उसको यहां पे लाके घुसा देता है। एक साइड से इलेक्ट्रॉन निकाला, दूसरी साइड जाके इलेक्ट्रॉन को फिट कर दिया, इधर से इलेक्ट्रॉन को निकाला, इधर जाके फिट कर दिया, इधर से इलेक्ट्रॉन निकाला। बेटा इलेक्ट्रॉन क्या नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल होता है? जी सर बिल्कुल। अगर यहां से इलेक्ट्रॉन निकालोगे और यहां जाके सप्लाई करोगे तो क्या यहां पॉजिटिव और यहां नेगेटिव आ जाएगा? एक और इलेक्ट्रॉन निकाल के हमने यहां सप्लाई किया तो यहां पे पॉजिटिव और आ गया, यहां पे और ज्यादा नेगेटिव आ गया। एक और इलेक्ट्रॉन निकाल के हमने यहां पे सप्लाई किया तो एक और पॉजिटिव चार्ज यहां पे, एक और नेगेटिव चार्ज यहां पे। एक और इलेक्ट्रॉन निकालो तो एक और पॉजिटिव चार्ज और एक और नेगेटिव चार्ज। बेटा ऐसा करने से क्या इस capacitor के एक साइड पॉजिटिव चार्ज और एक साइड नेगेटिव चार्ज आ चुका है? बिल्कुल। इसको कहते हैं बेटा चार्ज्ड capacitor. ये है चार्ज्ड। ये क्या हो गया बेटा? चार्ज्ड capacitor हो गया। यहां पे इस पे चार्ज आएगा प्लस क्यू, यहां के प्लेट पे होगा माइनस का क्यू चार्ज। तो इस capacitor के ऊपर चार्ज कितना आया बेटा? इस capacitor के ऊपर क्यू चार्ज आया सर। क्यों आया? क्योंकि आपने बैटरी से कनेक्ट किया, बैटरी ने क्या किया, इधर से इलेक्ट्रॉन निकाल के इधर ट्रांसफर किया, इधर से इलेक्ट्रॉन निकाल के इधर ट्रांसफर किया। सोचो ना, इलेक्ट्रॉन ऐसे जा रहे हैं तो क्या करंट इधर ही जाएगा बेटा?
सोचो ना, इलेक्ट्रॉन ऐसे निकल के जा रहे हैं तो करंट क्या उसके अपोजिट डायरेक्शन में रहेगा? इलेक्ट्रॉन ऐसे निकल के जा रहे हैं तो करंट उसके अपोजिट डायरेक्शन में, इलेक्ट्रॉन ऐसे निकल के जा रहे हैं, करंट उसके अपोजिट डायरेक्शन में। गॉट इट बेटा? तो अगर एक capacitor को बैटरी से कनेक्ट करते हो तो क्या वो चार्ज हो जाता है? जी हाँ सर, बिल्कुल देख रहे हैं, पहले प्लेट्स के ऊपर कोई चार्ज नहीं था, पहले प्लेट्स के ऊपर कोई चार्ज नहीं था, आज प्लेट्स के ऊपर चार्ज आ चुका है सर। तो ये क्यों आया? क्योंकि आपने इसको बैटरी से कनेक्ट किया था। ये क्यों आया बेटा? क्योंकि आपने इसको क्या किया था? बैटरी से कनेक्ट किया था। I hope अभी ये बात समझ आती होगी थोड़ी थोड़ी। बहुत बेसिक सी बात है, मैं मानता हूं बहुत बेसिक सी बात बता रहा हूं, लेकिन यार कुछ बच्चे होते हैं वहां कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर capacitor चार्ज कैसे होता है। ऐसे होता है चार्ज, देखो पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, तो capacitor ने एनर्जी स्टोर करी बेटा। <clears throat> अरे एनर्जी कैसे स्टोर करी? एक साइड पॉजिटिव एक साइड नेगेटिव, इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा इसमें। फिर उसके बाद आपने एनर्जी स्टोर निकाली थी हाफ एप्सिलॉन नॉट ई का स्क्वायर। बेटा एक साइड पॉजिटिव आया एक साइड नेगेटिव आया, तो यहां पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड आती है, फिर वही इलेक्ट्रिक फील्ड आप यहां पुट करते हो, तो ये क्या है बेटा? Energy stored per unit volume. क्या इससे पहले ऐसा कुछ हो पाता बेटा? अगर ये न्यूट्रल होती प्लेट्स, अगर ये दोनों capacitor की प्लेट्स न्यूट्रल होती तो बेटा क्या इनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड आ पाता? नहीं सर, यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाता तो एनर्जी डेंसिटी भी क्या होती? जीरो थी। तो ये क्या है बेटा? अभी capacitor डिस्चार्ज है सर, न्यूट्रल है ये, बिल्कुल कुछ नहीं है इसके पास। जैसे आपने स्विच को क्लोज किया, जैसे स्विच को क्लोज किया, बैटरी ने अपना काम करना शुरू कर दिया। बैटरी क्या कर रही है बेटा? क्या खुद से चार्ज प्रोवाइड कराएगी? नहीं सर, वो यहां से इलेक्ट्रॉन निकाल के इधर इस नेगेटिव यहां पे चिपका देगी। यहां से इलेक्ट्रॉन निकला और यहां जाके इलेक्ट्रॉन ऐड हो गया। इलेक्ट्रॉन सर एक नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है, यहां से निकला, न्यूट्रल था ना बेटा, ये न्यूट्रल था, यानी जितने प्रोटॉन उतने इलेक्ट्रॉन। पहले क्या था? न्यूट्रल था। तो इस प्लेट पे मैं नामकरण करता हूं उनका ए और बी करके। तो बेटा ए वाली प्लेट पे मुझे बताना जरा, ए वाली प्लेट पे पहले जितने इलेक्ट्रॉन थे क्या उतने ही प्रोटॉन थे? जी हाँ सर, न्यूट्रल है ना, ये न्यूट्रल है, तो जितने इलेक्ट्रॉन उतने प्रोटॉन। अब आपने कुछ इलेक्ट्रॉन निकाले यहां से और उधर जाके ट्रांसफर कर दिए। भाई पहले ही यहां पे जितने इलेक्ट्रॉन थे उतने प्रोटॉन थे, कुछ इलेक्ट्रॉन निकाल दिए तो इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, जिसके कारण ये हो गई पॉजिटिवली चार्ज। वो इलेक्ट्रॉन आपने यहां जाके जोड़ दिए, भाई जितने इलेक्ट्रॉन उतने प्रोटॉन, उसमें कुछ और इलेक्ट्रॉन जोड़ दो तो इलेक्ट्रॉन बढ़ गए, इलेक्ट्रॉन अगर इंक्रीज हो जाते तो वो बन जाते नेगेटिवली चार्ज। तो यहां पे ऐसे करते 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 क्या हुआ बेटा, ऐसा करते करते इस प्लेट पे आ गए पॉजिटिव चार्ज, इस प्लेट पे आ गया नेगेटिव चार्ज। क्या इसकी एक लिमिट होती है? जी बिल्कुल सर, आप ही ने बताया था कोई भी कंडक्टर को आप चार्ज देते हो तो उसके अक्रॉस पोटेंशियल आता है, तो इसके अक्रॉस भी पोटेंशियल आएगा।
ठीक है, इसके अक्रॉस भी पोटेंशियल डिफरेंस आ गया। बेटा अगर किसी भी कंडक्टर को चार्ज देते हो तो उसकी एक लिमिट होती है, एक सीमा होती है, उससे ज्यादा चार्ज दोगे तो वो अपने आसपास के सराउंडिंग को आयोनाइज करके चार्ज का डिस्चार्ज और लीकेज शुरू कर देती है। ठीक है, तो एक लिमिट है उसके पास चार्ज की। तो हमें पता चला capacitor हमारा चार्ज हो गया, ठीक है, खत्म काम, खत्म काम। अभी मैं आगे जाके और चीजें बताऊंगा आपको, उससे चीजें और ज्यादा क्लियर होगी, लेकिन अभी बस इतना ही समझो। क्या capacitor पहले न्यूट्रल था? जी सर, पहले डिस्चार्ज था, आज वो चार्ज हो चुका है। चार्ज हो गया तो क्या इसके प्लेट्स में इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी? बिल्कुल आएगी सर। इलेक्ट्रिक फील्ड आ रही है तो क्या ये एनर्जी को स्टोर कर रहा है in the form of electric field? क्या ये एनर्जी को स्टोर कर रहा है in form of the electric field? बिल्कुल कर रहा है सर। तो इसमें एनर्जी स्टोर होती है, लेकिन कौन सी वाली? In terms of the electric field. समझ गए? अब मैं यही कह रहा हूं कि भाई साहब जब आपने बैटरी से कनेक्ट किया तो capacitor के ऊपर आना चार्ज। पहले एक ही capacitor था, क्यू चार्ज दे दिया। अभी आपने दो capacitor को बैटरी से कनेक्ट कर दिया तो भाई दोनों capacitor पे चार्ज आ गया Q1 Q2 वाला। अब बेटा इसकी वजह से क्या होगा, इसका कैपेसिटेंस C1, इसका capacitance C2। C1 can be written as Q1 by V and C2 can be written as Q2 by V। बात ये नहीं है, बात पता क्या है कि सर दो दो capacitor को झेलना बड़ा भारी काम है। एक सिंगल capacitor बड़ा प्यारा होता है, काम बड़े आसानी से हो जाता है। इवन इसके लिए मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकता हूं epsilon naught A upon D करके, मजा ही आ जाता फिर। लेकिन सर जब यहां पे दो दो capacitor आगे आप और बढ़ा दोगे, तीन कर दोगे, चार कर दोगे, ऐसे ना इनको सॉल्व करने में मजा नहीं आता। ऐसे कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर हमें मिल जाते हैं, फिर हम क्या करते हैं उसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो हमारी टेंडेंसी क्या है कि सर रादर देन कि हम जैसे तीन चार capacitor को अलग अलग सॉल्व करें, क्यों ना हमें इनकी जगह एक capacitor दे दे, एक ऐसा capacitor जो इनके बराबर का काम करता, तो उसको कहते हैं इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस। तो सर यहां पे आप दो तीन capacitor दोगे तो इनकी जगह एक ऐसा capacitor दे दो जो इन सब का काम मिलके कर दे, जैसे कि पहले के जमाने में होता था, होता था ना बेटा, जैसे अलार्म क्लॉक अलग काम करती है, फिर कैलकुलेटर अलग काम करता था, टेलीफोन अलग काम करता था, है ना, टॉर्च के लिए अलग से काम होते थे। लेकिन आज हमारे पास एक स्मार्टफोन है, उस एक स्मार्टफोन में सारे काम हो जाते हैं। तो यार पहले सबके काम अलग अलग थे, लेकिन हम चाहते हैं नहीं साहब एक काम करो ना, एक काम करो ना, इनकी जगह एक ऐसा स्मार्टफोन दे दो जो इन सबके काम कर दे। क्या मतलब सबके काम करते? इस पे नेट चार्ज कितना आ रहा है अभी बेटा? इस पे नेट चार्ज आ रहा है Q1 plus का Q2। तो साहब एक ऐसा स्मार्टफोन दे दो जो दोनों के जितने ऊपर चार्ज आ रहा है ना उतना चार्ज वो खुद पे ले ले, जब उसको सेम बैटरी से कनेक्ट किया हो तो। दोनों मिलके जो चार्ज ले रहे हैं वो खुद पे उतना चार्ज ले ले जब उसको सेम बैटरी से कनेक्ट किया जाए तो। तो एक ऐसा मोबाइल हमें दे दो, एक ऐसा स्मार्टफोन दे दो जो इन सबके काम कर दे। इनका, इसका कैपेसिटेंस C1, इसका कैपेसिटेंस C2, तो इन दोनों का मिला के एक ऐसा capacitor बनाओ जिसका कैपेसिटेंस हो जाए C इक्विवेलेंट।
तो अब हमारा मकसद ये हो गया है कि जब भी हमें सर्किट में बहुत सारे capacitor दिखें तो हम कोशिश करेंगे उन सारे capacitors को हटा के एक capacitor ऐसा लगाएं जो हमारा काम बहुत आसान कर दे, क्योंकि एक capacitor के लिए चीजें सॉल्व करना बहुत आसान है, रादर देन पहले इसके लिए सॉल्व करो, फिर इसके लिए सॉल्व करो, फिर उसके लिए सॉल्व करो, फिर उसके लिए सॉल्व करो। अरे भैया एक के लिए क्यों नहीं सॉल्व कर लें? हाँ भाई एक के लिए ही क्यों ना सॉल्व कर लें सर, उसी के लिए कर लो ना, एक अकेले के लिए क्यों इतना सबके लिए सॉल्व करना शुरू करेंगे। तो इसी में हम आज पढ़ेंगे, सबसे पहला होता है बेटा सीरीज कॉम्बिनेशन, जिसमें capacitor आप देख रहे हो सीरीज में लगे होते हैं, और दूसरा केस होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन, जिसमें capacitors को पैरेलल में लगाया होता है। तो चलिए भाई शुरू करते हैं कहानी। बाकी ये सारी चीजें पुरानी बातें हैं, अगर तुम देखना चाहते हो तो देख लो, लिखना चाहते हो लिख लो, वैसे लिखने का कुछ है नहीं इसमें, बट रिवीजन ही होगी तुम्हारी, ठीक रहेगी बातें। आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, सारी बातें लिख लो। ये सब कुछ लास्ट लेक्चर में हो गया था। हमारी कहानी आज की यहां से शुरू होती है, यहां से हम आज के मेन मुद्दे पे आते हैं। मैंने आपको बताया कि कोई भी capacitor चार्ज कैसे होता है, तो जब वो capacitor चार्ज होता है तो उसके पास एनर्जी भी कैसे स्टोर हो रही है, वो in the form of electric field है, और जब वो चार्ज होगा तो ही इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी, अदरवाइज कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है। और अगर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है बेटा तो कोई एनर्जी भी नहीं है, ठीक है। बैटरी का काम खुद से चार्ज नहीं देगा, वो एक प्लेट से चार्ज निकाल के दूसरे पे सप्लाई कर देगा। फिर दूसरी बात हमने समझी कि भाई साहब इतने सारे capacitor सॉल्व करने से तो बेहतर है कि हम एक सिंगल capacitor को सॉल्व कर लें, मजा आ जाएगा। तो उसका मकसद पता है क्या होता है, वो आपको ऐसे बहुत सारे capacitors दे देगा और बोलेगा कि भाई इसका कैपेसिटेंस है 5 माइक्रोफैरेड, इसका है 3 माइक्रोफैरेड, तो एक काम करो, एक ऐसा capacitor बनाओ जो इन दोनों का काम कर सके, ठीक है। बनाया, उसका कैपेसिटेंस क्या होगा, तो ये चीजें हमें सॉल्व करनी होती है। तो उसके लिए फॉर्मुलाज होते हैं, तो वो कहां से आते हैं फॉर्मूले अभी बता दो, पहले इसको छाप लो, ठीक है। चलिए बच्चे, तो सबसे पहला केस आता है सीरीज कॉम्बिनेशन का हमारे पास, ठीक है। तो combination of capacitors में, combination of capacitors में पहला केस जो हमारे पास आने वाला है बेटा, it is the case of a series combination. अब भाई साहब जब सीधी सी बात है सीरीज कॉम्बिनेशन बोला है तो सीरीज का मतलब समझते हो कि आप लोग एक पंक्ति में, पंक्ति कौन है सर, अरे एक लाइन की बात कर रहे हैं ना। सो द पॉइंट is कि सर सपोज करो हमारे पास सिनेरियो कुछ इस प्रकार से आ जाए जिसमें बहुत सारे capacitors हैं और ये सारे के सारे capacitors सीरीज में लगे हैं। इनको कनेक्ट किया विद सम बैटरी, बैटरी, बैटरी का वोल्टेज we दे दिया हम लोगों ने। और अभी फिलहाल एक काम करते हैं, तीन capacitors के लिए कहानी को सॉल्व करते हैं, ठीक है। अभी हम सिर्फ तीन capacitors के लिए सॉल्व करते हैं, बाकी मैं आगे बढ़ा दूंगा।
पहला capacitor जिसका कैपेसिटेंस C1, दूसरा capacitor जिसका कैपेसिटेंस C2, तीसरा capacitor जिसका कैपेसिटेंस होता है C3। अब इन्होंने बोला भाई साहब हमें तीन capacitor दे दिए, तीनों को अलग अलग सॉल्व करोगे तो एक काम करो ना, तीनों को हटा दो। ये ये क्या है अलार्म क्लॉक, ये क्या है टॉर्च, ये क्या है कैलकुलेटर। सर ये तीनों मुझे एक ही डिवाइस में दे दो ना, क्योंकि वो इजी होगा मेरे लिए कैरी करना। तो हमने बोला एक काम करो साहब, इनका बनाते एक इक्विवेलेंट। इक्विवेलेंट हमने बनाया यहां पे, उसको जब सेम बैटरी से कनेक्ट करोगे, अरे यार तुम अपने लिए ले रहे हो ना, किसी और के लिए तो नहीं ले रहे ना, खुद के लिए ले रहे हो ना। तो जब तुमने खुद के लिए ये चीज बनाई तो यहां पे एक ऐसा capacitor आया जिसका कैपेसिटेंस इक्विवेलेंट कहलाएगा। ये हमें फाइंड करना होता है बेटा, ठीक है। क्या बोला, ये तीन capacitor मिलके जो काम कर रहे हैं ये काम अकेला कर देगा। तीन capacitor मिलके जो काम कर रहे हैं वो ये काम अकेला कर देगा जब उसको आप सेम बैटरी से कनेक्ट करोगे, ठीक है। तो चलो भाई शुरू करते हैं कहानी को। <clears throat> अच्छा एक बात बताओ बेटा, पहली चीज यहां से चार्ज का फ्लो होगा, मैंने मान लिया सर क्यू चार्ज जा रहा है, यहां से क्यू चार्ज जा रहा है बेटा, चार्ज जा रहा है यहां से, ध्यान से सुनना, ये क्या गया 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 गया, इस पे चार्ज कितना आया क्यू, फिर आगे गया इस पे चार्ज आया कितना क्यू, फिर आगे गया इस पे चार्ज आया बेटा क्यू। बेटा क्या होता है ना कि चार्ज सीरीज कॉम्बिनेशन में सेम चार्ज फ्लो हो रहा है बेटा, क्या कहीं पे चार्ज का बंटवारा हुआ क्या? नहीं सर, ये चार्ज गया यहां से, इसको हेलो बोल के आगे चला गया, फिर इसको हेलो बोला आगे चला गया, इसको हेलो बोला आगे चला गया, फिर से सर्किट में आ गया। समझ तो नहीं वाली बात तो भाई, बैटरी ये तो कर रही है, चार्ज का सप्लाई करती है, चार्ज को फ्लो करवाती है। ईएमएफ नाम सुना है? नहीं सुना? पढ़ाऊंगा सारी बातें तुम्हें, ठीक है। तो ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है बेटा, ये क्या कर रहा है, चार्ज को फ्लो ही तो करा रहा है भाई। पोटेंशियल डिफरेंस मतलब ये हायर पोटेंशियल पे लोअर पोटेंशियल पे, हायर पोटेंशियल पे लोअर पोटेंशियल पे, चार्ज हमेशा जाता है from the higher potential to the lower potential, ठीक है। चलो मिटा दो सारी बातें। तो वही चार्ज पूरे सर्किट में फ्लो रहा है। अब क्या होता है बेटा, जब आपने इन तीनों को हटाया, सेम बैटरी से कनेक्ट किया, तो सेम चार्ज यहां पे भी सप्लाई होता है, ठीक है, सेम चार्ज यहां भी सप्लाई हो रहा है बेटा। इस पे चार्ज आ रहा है क्यू, इस पे चार्ज आ रहा है क्यू, इस पे चार्ज आ रहा है क्यू। बेटा इसके अक्रॉस पोटेंशियल आएगा, उसका नामकरण होगा V1, इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल आएगा इसका नामकरण किया V2, इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल आएगा उसका नाम देंगे V3। From the formula Q equals to CV, अगर बेटा Q equals to CV का फॉर्मूला लगाया जाए, ठीक है, तो Q तो कांस्टेंट होगा, तो C inversely proportional to V के हिसाब से अगर गौर फरमाओ जरा, थोड़ा सा सोचना, C को नहीं लूंगा V को लूंगा मैं। Q equals to CV में देखो बेटा, अगर Q fix है तो क्या C अलग होने से V अलग हो जाएगा?
Q fix है बेटा, तो V जो है वो डिपेंड करेगा C पे। सबके कैपेसिटेंस अलग अलग है तो सब पे पोटेंशियल भी अलग अलग आता है। चार्ज अलग अलग क्यों नहीं हुआ? क्योंकि चार्ज का सप्लाई ये बैटरी कर रहा है बेटा। चार्ज सब पे अलग अलग क्यों नहीं आया? क्योंकि चार्ज की सप्लाई बैटरी के थ्रू हो रही थी, इस पे कोई capacitor की कोई जिम्मेदारी नहीं है, ठीक है। हाँ, चार्ज का बंटवारा तभी होता है जब सर्किट ब्रेक हो जाए। चार्ज का बंटवारा तभी होगा जब सर्किट ब्रेक हो जाए। सपोज करो ऐसी कुछ कहानी बन रही है, अगर क्यू चार्ज यहां से आ रहा है बेटा, तो अब चार्ज क्योंकि फ्लो करना चाहता है, अब वो कंफ्यूज हो गया कि क्या करूं, तो वो ऊपर से जाएगा Q1 charge, नीचे से जाएगा Q2 charge. तो चार्ज का बंटवारा किसी जंक्शन पे आके होता है। अगर सर्किट में कोई जंक्शन, जंक्शन समझते हो तुम लोग? जंक्शन समझते हो क्या बेटा? जंक्शन मतलब वो जगह जहां पे दो तीन लोग मिलते हैं आके, दो तीन लाइंस मिलती है आके। सो क्या ये जंक्शन है? बिल्कुल है सर। क्या ये जंक्शन है? बिल्कुल है सर। जंक्शन पे ही चार्ज का बंटवारा होता है, अदरवाइज चार्ज हमेशा चलता रहता है, चलता रहता है सीधा। जब तक जंक्शन नहीं आएगा चार्ज वही चलता रहेगा। चलिए, तो चार्ज तो सब पे सेम था। चार्ज सब पे सेम होने के कारण सब पे लगने वाला पोटेंशियल अलग हो गया, क्योंकि सबका कैपेसिटेंस अलग अलग था बेटा। सबका कैपेसिटेंस अलग था, इसलिए सब पे पोटेंशियल भी अलग अलग आएगा, ठीक है बेटा। यहां पे पोटेंशियल V1, यहां पे पोटेंशियल V2, यहां पे पोटेंशियल V3। Potential कहता है कि भाई साहब हमारी कहानी सेम होती है, मतलब समझ लो ऐसे कहानी को कि सपोज करो इस पे पोटेंशियल अगर V1 है और इस पे अगर पोटेंशियल V2 है, तो बेटा ये V1 और V2 same होते हैं फॉर पैरेलल कॉम्बिनेशन। पैरेलल का नाम अभी नहीं लेना चाहता हूं मैं, ठीक है। तो ऊपर जो नेट पोटेंशियल है वो इसके पोटेंशियल के बराबर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि सेम चार्ज का सप्लाई करवा रहे हो तुम लोग। अरे सेम चार्ज का सप्लाई करवा रहे हो तुम लोग, तो सेम चार्ज का सप्लाई करवाने के लिए जितने पोटेंशियल की रिक्वायरमेंट यहां थी उतने पोटेंशियल यहां भी होना चाहिए। अरे यार, जब क्यू चार्ज का सप्लाई करा रहे हो, क्यू चार्ज सेम चार्ज कब तक फ्लो करता रहेगा सर्किट में? सर जितना पोटेंशियल यहां है उतना पोटेंशियल यहां होना चाहिए, तभी वो आगे बढ़ेगा, अदरवाइज वो बढ़ ही नहीं पाएगा इतना आगे। जितना पोटेंशियल यहां पे है जिसकी वजह से चार्ज चलना शुरू हुआ, उतना पोटेंशियल यहां भी होना चाहिए, तभी तो वो पूरा सप्लाई कर पाएगा इसको कंप्लीट। तो मैंने बोला भाई जितना पोटेंशियल बैटरी का है उतने पोटेंशियल इन तीनों का मिला के होना चाहिए, ठीक है। So from figure, from figure potential across C1 plus potential across C2 plus potential across C3 is the equal to the net potential. भाई जितना पोटेंशियल यहां पे है उतना ही पोटेंशियल यहां होना चाहिए, तभी तो सर्किट में चार्ज का प्रॉपर फ्लो हो पाएगा। चलिए ठीक है साहब, मान गया आपकी बात। तो यहां पे भी फॉर्मूला लगाए बेटा, अभी बाद में लगाते हैं, रुको, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बेटा। इसका V1 can be written as, कैसे लिखते हैं? Q equals to C1 V1, Q is equals to C1 V1। तो बेटा V1 का value Q divide by C1, V2 का value Q divide by C2, V3 का value Q divide by C3। क्या ये बात सही रहेगी?
V1 का value Q divide by C1 लिखो यहां पे, Q divide by C1 plus Q divide by C2 plus Q divide by C3 is equals to V। Clear है ये बात है? इसको बना दो इक्वेशन नंबर वन, इसको बना दो इक्वेशन नंबर वन। बेटा अब मैं जरा इस इक्विवेलेंट वाले को देखूं तो क्या इस इक्विवेलेंट के लिए लिखा जाएगा Q equals to C equivalent into V। क्या है बेटा इसको लिखूं मैं Q equals to C equivalent into V, तो बेटा यहां से V का वैल्यू क्या बनेगा? V का वैल्यू बनता है Q divide by C equivalent. सही बात है बेटा, V को क्या लिखा सकता है? Q by C equivalent. इस V को उठा के अगर मैं यहां पुट कर दूं तो क्या होगा? अगर इस V का वैल्यू उठा के मैं वहां इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दूं तो इक्वेशन कैसे बनने वाली है बेटा? इस V का वैल्यू उठा के वहां पुट कर रहा हूं, so it comes out be Q divided by C1 plus Q divided by C2 plus Q divided by C3 should be equals to, बेटा V की जगह पे Q by C equivalent लिखना चाहिए हम लोगों को, so it should be Q divided by C equivalent. सारे Q से Q मर जाएंगे, सारे Q से Q मर जाएंगे and we are left with the formula that 1 upon C equivalent should be equals to 1 upon C1 plus 1 upon C2 plus 1 upon C3. बेटा तीन capacitors अगर सीरीज में कनेक्टेड हैं तो आप ऐसे इनका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड कर सकते हैं। इक्विवेलेंट मतलब इन तीनों की जगह एक ऐसा capacitor लगा दो जो इन तीनों के बराबर का काम कर सके, तो उसका कैपेसिटेंस सी इक्विवेलेंट होगा। तो इसको जल्दी से छापो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। क्लियर है ये बात है? क्या किया बेटा, सीधी सी बात है, हमने बोला है हम चाहते हैं कि तीनों capacitor की जगह एक ऐसा capacitor आ जाए जो तीनों का काम कर दे, है ना। तो हमने बोला ठीक है साहब, इन तीनों की जगह एक ऐसा capacitor लगा सकता हूं, लेकिन उसका इक्विवेलेंट निकालने का फॉर्मूला ये है। तो जब भी तीन capacitors सीरीज में है तो उनके लिए ये फॉर्मूला लगेगा। सर अगर सपोज करो तीन की जगह एन नंबर ऑफ capacitors हो तो क्या करेंगे? If n number of capacitors are connected in series, are connected in series, तो बेटा कहानी ऐसी बजाएगी।
सीरीज में है ना बेटा, तो यहाँ पे मैं फॉर्मूला लिखता हूँ सी इक्विवेलेंट, लेकिन किस केस में, सीरीज में। पता भी तो चलना चाहिए किसके लिए। So this is the formula for C equivalent, लेकिन किस केस में, सीरीज के लिए। One by C one plus one by C two plus one by C three plus one by C four plus one by C five plus dash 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 plus का one by C N. I hope अभी ये बात क्लियर रहेगी। अगर N number of capacitor series में कनेक्टेड हैं तो इक्विवेलेंट निकालना बहुत अच्छा जाता है। इसी में एक केस और जुड़ जाता है कि अगर सारे कैपेसिटेंस बराबर हो जाएँ तो क्या बनेगा। Special case, if C1 equals to C2 is equals to C3 up to Cn, सारे कैपेसिटेंस अगर बराबर हो जाए तो वन अपॉन सी इक्विवेलेंट बनता है कितना, n डिवाइड बाय सी। बेटा वन अपॉन सी इक्विवेलेंट कितना बन जाएगा, वन अपॉन सी, यहां पे इक्विवेलेंट सीरीज के लिए लिख दे दो one upon, oh sorry, N upon C. तो बेटा C equivalent in case of series should be equals to C by N. Direct चीजें याद रखोगे क्वेश्चन जल्दी सॉल्व होगा, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा आपको। तो स्पेशल केस है, अगर सारे कैपेसिटेंस बराबर हो जाएँ और एन नंबर ऑफ capacitors है तो आप सीधा फॉर्मूला लगाना C equivalent should be C by N, where C is the capacitance of a single capacitor. Single capacitor, कोई भी एक सिंगल capacitor होगा उसका कैपेसिटेंस जो होता है बेटा वो क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्लियर है ये बातें? छाप लो जल्दी से, नोट किया जाए। अच्छा ये बात पता चलती है ना, Q equals to CV, series combination में Q constant होता है, यानी कि जो V है वो C के इनवर्सली प्रोपोर्शनल के हिसाब से, जिसके ऊपर जिसका कैपेसिटेंस ज्यादा होगा उसका क्रॉस पोटेंशियल कम होगा, ठीक है। कैपेसिटेंस पोटेंशियल पे डिपेंड नहीं करता, लेकिन पोटेंशियल तो कैपेसिटेंस के हिसाब से आ रहा है, ठीक है। तो जिसका कैपेसिटेंस ज्यादा होगा उसका पोटेंशियल उतना कम हो जाएगा, तो उसके हिसाब से रेशियो आप एडजस्ट कर लेना, ठीक है। मान लो किसी का कैपेसिटेंस आधा हो गया तो उसका पोटेंशियल जो होगा वो कैसा डबल हो जाएगा फिर, है ना, पता है ना ये सारी बातें। चलो बढ़े आगे, लो भाई सारी बातें लिखिए। सीरीज कॉम्बिनेशन में फॉर्मूला क्या होगा अभी आगे दिखा देता हूं तुम लोगों को। लीजिए मेरे बच्चे, क्या हमने भी यही फॉर्मूला निकाला था? हाँ साहब हमने भी यही फॉर्मूला निकाला, <clears throat> ठीक है। तो अगर तुम्हें मेरी राइटिंग समझ नहीं आए तो तुम इनकी राइटिंग को समझ लेना, ये बहुत अच्छे से समझाते हैं, है ना। चलिए देखा, मैंने भी ये बोला था कैपेसिटेंसेस अलग होते हैं, जिसकी वजह से पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है capacitor के अक्रॉस वो भी अलग हो जाएगा।
बढ़े आगे, ओके आगे बढ़ते हैं। Now let's talk about the parallel combination. अब पैरेलल को भी मैं ऐसे खुद से समझाऊँगा, ठीक है, मेरी समझाई बातें अच्छी लगती है ना तुम लोगों को। हाँ, तो सेकंड वाला केस हो जाएगा पैरेलल कॉम्बिनेशन का। सेकंड केस आएगा बेटा पैरेलल कॉम्बिनेशन का। अब पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होगा साहब, पैरेलल कैसे रहोगे यहां पे मैं बताता हूं। एक capacitor यहां, एक capacitor यहां और एक capacitor यहां। क्या तीनों एक दूसरे के पैरेलल है बेटा? हाँ सर बिल्कुल, तीनों एक दूसरे के पैरेलल है। इनको हमने किसी सर्किट से कनेक्ट किया जिसकी बैटरी जो है उसका पोटेंशियल है V, इसका कैपेसिटेंस C1, इसका कैपेसिटेंस C2, इसका कैपेसिटेंस C3। बेटा चार्ज कहां पे बट चार्ज का बंटवारा कहां होता है? जंक्शन पे। तो बेटा यहां से Q charge आया, ध्यान से सुनना बड़ा मजा आएगा। Q charge आया, यहां पे Q charge आया और ये क्या जंक्शन, तो ऊपर जाएगा कितना Q1, इसमें जाएगा कितना Q2 और इसमें जाएगा कितना Q3। Charge का बंटवारा हमेशा कहां होता है बेटा? जंक्शन पे होता है। चार्ज का बंटवारा कहां होता है? जंक्शन पे होता है। अब एक बात ध्यान गौर फरमा के सुनना, क्या ये Q1 charge घूम फिर के यहां पे आएगा? क्या ये Q2 charge घूम फिर के, अरे इसको थोड़ा ढंग से बना दो साहब, क्या ये Q2 charge जो है वो घूम के इधर जाएगा और Q3 वाला चार्ज वो इधर आएगा? बिल्कुल सर सही बोल रहे हो, ये सारे के सारे चार्ज घूम फिर के यहीं आएंगे, है ना। अच्छा तो बेटा इन सबको एक ही जगह पे जाना है, तो इनके लिए पोटेंशियल की वैल्यू सेम रखूं तो मैं बोलूं क्या जो पोटेंशियल इसके अक्रॉस होगा वही पोटेंशियल इसके अक्रॉस होगा, वही पोटेंशियल इसके अक्रॉस भी होगा। वैसे ये बात तो तुम भी जानते हो कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल जो होता है वो सेम रहता है, तो जितना पोटेंशियल C1 के अक्रॉस उतना ही पोटेंशियल C2 के अक्रॉस, उतना ही पोटेंशियल C3 के अक्रॉस भी हो जाएगा, ठीक है। तो पोटेंशियल की कहानी तो सेम रहती है यहाँ पे। अब बात यह है, रुको एक मिनट, इसको थोड़ा सही कर दूं। हाँ, इसके अक्रॉस पोटेंशियल V, इसके अक्रॉस भी V और इसके अक्रॉस भी V, ठीक है। बेटा एक चीज देखो इस जगह पे, क्या ये Q charge आ रहा था? हाँ सर। क्या ये Q charge के बंटवारे हुए? तो सर मैं क्या लिखूं कि Q charge के हमारे पास तीन बंटवारे हो चुके हैं। क्या मैं लिखूं क्या कि Q charge के हमारे पास तीन बंटवारे हो चुके हैं और इन तीनों को जोड़ दो तो फिर से हमें क्या मिल जाता है बेटा? Q मिल जाता है, जैसा कि हमने यहां पे जोड़ा था, यहां से Q1, यहां से Q2 और यहां से Q3 आएगा, ठीक है। किया था ना बेटा, इधर से Q1 आएगा, यहां से Q2 आएगा, यहां से Q3 जाएगा, तो तीनों मिलके फिर से क्या आ जाएगा यहां पे Q।
तो तीनों चार्जेस को जोड़ोगे फिर से Q मिल जाएगा। हमसे बोला गया कि भाई साहब इनका इक्विवेलेंट बना दो, एक ऐसा सर्किट बनाओ जो इन तीनों का काम कर सके, एक ऐसा capacitor लेके आओ जो इन तीनों का काम कर सके। तो यहां पे लगाया सी इक्विवेलेंट, बेटा सेम बैटरी से कनेक्ट किया तो इसके अक्रॉस भी पोटेंशियल कितना हो जाएगा, V हो जाएगा, इस पे चार्ज कितना जाएगा, Q जाएगा, इसके अक्रॉस पोटेंशियल V रहेगा। पहली चीज, मैं इन तीनों सर्किट्स को देखना चाहता हूं। मैं जानता हूं कि Q equals to Q one plus Q two plus Q three होता है। और बेटा यहां पे अगर मैं पहले वाले capacitor की बात करूं तो क्या लिखूं, Q1 is equals to C one V। Second वाले के लिए क्या लिखूं बेटा, Q2 is equals to C two V, third वाले के लिए Q3 is equals to C three V। बोलो बेटा सही बात है। पहले वाले के ऊपर जो चार्ज आएगा वो Q1 given by C1V, दूसरे के ऊपर चार्ज आएगा Q2 given by C2V, तीसरे के ऊपर चार्ज आएगा Q3 given by C3V। पढ़ा है बचपन में Q equals to CV वाला फॉर्मूला? बचपन में Q equals to CV का फॉर्मूला पढ़ा था, बस वही फॉर्मूला हमने यहाँ पे लगा दिया। बेटा यहाँ पे जो Q आएगा it is given by C equivalent into V, यहाँ पे जो चार्ज आएगा given by C equivalent into V। तो यहीं से इसको मैं आगे सॉल्व करूं बेटा, Q is equals to Q one plus Q two plus Q three किया। मेरे बच्चे एक बात बता, Q की जगह पे क्या लिखूं मैं? Q की जगह आप लिख दीजिए sir C equivalent into V। Q one की जगह पे मैं लिखूंगा C one V, Q two की जगह पे मैं लिखूंगा सी टू वी और Q3 की जगह पे मैं लिखूंगा सी थ्री वी. बेटा क्या चीजें ऐसी है जो कट सकती है यहाँ पे? सारे V से V से V से V मर जाएंगे और C equivalent जो रहेगा it is given by C one plus C two plus C three. यानी कि अगर capacitors को पैरेलल में जोड़ रखा है तो आप उन सारे capacitors को डायरेक्टली ऐड कर दो तो आपको एक ऐसा capacitor मिलेगा जो तीनों का बराबरी का काम कर सकता है। आपके पास तीन capacitors हैं पैरेलल में, आप तीनों को जोड़ दीजिए तो आपको एक ऐसा capacitor मिलेगा जो तीनों का काम कर सकता है अकेला। ठीक है, if there are n number of capacitors, if there are n number of capacitors, बेटा अगर हमारे पास n number of capacitors हो जाए फिर क्या करोगे आप लोग? तो सर उस केस में C equivalent बनेगा C1 plus C2 plus C3 plus C4 plus blah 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 up to Cn। बेटा if we have the n number of capacitors तो यहां पे फॉर्मूला ये बनेगा, और इसमें भी कंडीशन लगा दो कि अगर C1, C2, C3, C4, C4 बराबर हो जाए सारे, then C equivalent will be equals to NC।
अगर सारे capacitors बराबर हो जाए तो C equivalent is given by N times of the C. वहां पे C बाय एन था, यहां पे एन टाइम्स हो जाएगा बस, ठीक है, अंतर यही है बस। ओह, कुछ देखने को मिल रहा है सर, ये तो रजिस्टर्स में पढ़ा था क्लास टेंथ में, मुझे अच्छे से याद है, हमने रजिस्टर जोड़े थे तो सीरीज में उनको सीधा जोड़ देते थे, लेकिन आप तो पैरेलल में, हाँ capacitor की कहानी रजिस्टर के अपोजिट चलेगी। रजिस्टर में क्या करते थे, रजिस्टर में पैरेलल कॉम्बिनेशन होता था तो one upon R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two करते थे। तो यहां पे कहानी उल्टी चलेगी। तो मैं बात करूं capacitor वर्सेस रजिस्टर की, तो दोनों में अंतर है बेटा, ठीक है। तो आपको अगर याद नहीं रहे तो ऐसे भी याद रख सकते हो वैसे तुम लोग। बोलो भाई, रजिस्टर बैटरी से जोड़ा तो आर इक्विवेलेंट आता है R one plus R two plus R three, ठीक है। वहीं पे अगर मैं capacitor की बात करूं, लीजिए बेटा, सीरीज कॉम्बिनेशन पे कहानी बदल जाती है। वहीं अगर मैं पैरेलल कॉम्बिनेशन की बात करूं तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होगा, हम्म R one R two R three. तो बेटा इसमें लिखते थे one upon R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. Solve करने का तो वही तरीके, लेकिन वहीं पे अगर हम capacitors को पैरेलल में लगा दें तो कितना अच्छा प्यारा सा आंसर आता है। सीधा तीनों को ऐड कर दो भाई, कोई भेदभाव नहीं, कोई कुछ नहीं, शांति से सब काम बढ़िया चल रहे थे।
लीजिए बेटा, तो ये अंतर थोड़ा सा हेल्प कर सकता है आपको चीजें याद रखने में कि जो काम रेजिस्टर के लिए किया था उसका उल्टा कर दो, जो काम रेजिस्टर के लिए किया उसका उल्टा हो रहा है। पैरेलल में रेजिस्टर ये लगाता था, लेकिन ये सीरीज में लगाता था रेजिस्टर। रेजिस्टर के लिए जो फॉर्मूला सीरीज में लगता था, capacitor के लिए वो फॉर्मूला पैरेलल में लगेगा। रेजिस्टर के लिए जो फॉर्मूला पैरेलल में लगता था, रेजिस्टर के लिए जो फॉर्मूला पैरेलल में लगता था, capacitor के लिए वो फॉर्मूला सीरीज में लगता है। तो बस अपोजिट वाली कहानी है, ठीक है, और कुछ भी नहीं है। छापना है छाप लो, पैरेलल कॉम्बिनेशन लिखो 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 लिखो। हो गई थी क्या ये बात, बातें नोट कर लिया था तुम लोगों ने? चलिए <clears throat> तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे एक डिफरेंस capacitor और रेजिस्टर के कॉम्बिनेशंस में है ना, वो आपको थोड़ा सा हेल्पफुल हो जाएगा चीजें समझने में। आगे चलेंगे आरसी सर्किट, अभी दोनों साथ में भी आएंगे, है ना, मजा आएगा उसमें बहुत। क्लियर है ये बातें? तो बेटा पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या बोला है, अगर एक plate is connected together and the other plate of each capacitor is connected together such that combination is called the parallel. आप देख सकते हो पैरेलल कॉम्बिनेशन बनता है, वो डेफिनेशन दे रखी है सामने। उसके अलावा फॉर्मूला यहाँ पे आओ, यहाँ पे सारी बातें मैंने वही खोली है। पोटेंशियल सेम रहेगा क्योंकि पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल की वैल्यू सेम ही रहती है बेटा, तो C equal C one plus C two plus C three आ जाता है, ठीक है। क्लियर रहेगी बातें सभी को? बहुत शानदार। चलिए बच्चे आगे बढ़ते हैं हम लोग, सवाल सवाल देखते हैं। सवाल क्या बोलता है, the total capacity of the system of capacitors, the total capacity of the system of capacitor shown in the figure between the points A and B will be. बेटा A और B के बीच में आपको बताना द टोटल कैपेसिटी। क्या पूछ लिया उन्होंने हमसे? द टोटल कैपेसिटी, चारों को मिला दो तो क्या कैपेसिटी होगी। लेकिन सर चारों को सीधा ऐड भी तो नहीं कर सकते, है ना। अब कौन सा कॉम्बिनेशन है, सीरीज है या फिर पैरेलल है, कैसे पता करें? बेटा बड़ा सिंपल सा तरीका है, चार्ज को देखो, ठीक है। तुम्हें कभी कभार समझ नहीं आता होगा ना कि क्या करें सर, कैसे पता लगाएं सीरीज है कि पैरेलल है। चार्ज को देखो, अगर इसका बंटवारा हो गया, अगर ये चार्ज डिवाइड होता है तो वो कहलाता है बेटा पैरेलल कॉम्बिनेशन। अगर ये चार्ज सेम चलता रहेगा तो वो होता है सीरीज कॉम्बिनेशन। जैसे कि यहां पे आओ, यहां पे आओ, यहां पे मैंने बैटरी लगा दी तो बेटा चार्ज निकलेगा यहां से, क्यों? ये चार्ज बढ़िया चल रहा है यहां पे, लेकिन ये क्या हुआ सर, यहां पे एक चार्ज जाएगा, यहां पे दूसरा चार्ज आएगा, तो यहां पे अगर Q1 charge आया तो यहां पे Q2 charge आएगा, मतलब ये वाला पैरेलल कॉम्बिनेशन में जाने वाला है।
ये वाला, ये वाला पैरेलल में जाएगा। इसके अलावा Q2 को देखो, यही Q2 3 माइक्रोफैरेड से होते हुए इधर 6 माइक्रोफैरेड में गया। कौन है? Q2। क्या बंटवारा हुआ? नहीं। फिर यही Q2 किस में चला गया? 2 माइक्रोफैरेड में गया, बंटवारा हुआ? नहीं। फिर ये Q2 यहां से आया, ये Q1 यहां से आया, और बेटा Q1 और Q2 दोनों मिलके फिर से क्या हो गए? Q। तो कहां सीरीज कहां पैरेलल, जरा देखो तो जहां पे चार्ज का बंटवारा नहीं हुआ, ये तीन, ये तीन Capacitors, 3 माइक्रोफैरेड वाला, 6 वाला और ये 2, ये किसमें आएंगे? सीरीज में आएंगे। क्यों? क्योंकि इसमें चार्ज का बंटवारा नहीं हुआ। पहले आप इन तीनों को सॉल्व कीजिए, पहले आप इन तीनों को सॉल्व कीजिए, तीनों को सॉल्व करिए, सर्किट कुछ इस प्रकार से बनेगा। फिर से अपना तीनों को सॉल्व किया, तीनों को सॉल्व करने के बाद सर्किट कुछ इस प्रकार से बनेगा। तीनों को हटा के देखो, 3 माइक्रोफैरेड, 6 माइक्रोफैरेड और 2 माइक्रोफैरेड, तीनों को हटा के मैंने एक नया Capacitor लगा दिया। यहां ऑलरेडी 1 माइक्रोफैरेड है बेटा, यहां पे क्या बनेगा वो तुम बताओ। 3, 6 और 2 दोनों क्या है, तीनों क्या है, सीरीज में है। तो पहले तो सीरीज का फॉर्मूला लगा के इनका वैल्यू निकालो, उस वैल्यू को उठा के यहां पुट करो, फिर जो वैल्यू यहां पे आएगी वो 1 माइक्रोफैरेड के साथ पैरेलल कॉम्बिनेशन बनाएगा, क्योंकि तुम तो जानते ही हो करंट का बंटवारा होता है। क्यू चार्ज यहां से आया तो इधर पे जाएगा Q2 और इधर पे जाएगा Q1। तो बेटा ये दोनों कैसे हो जाएंगे, चार्ज का बंटवारा हुआ तो सर ये दोनों हो जाएंगे अब पैरेलल में। किसमें हो गए ये? पैरेलल में। और जब पैरेलल का फॉर्मूला लगाओगे तो जो आंसर आएगा that will be the final answer. Parallel के लिए फिर फॉर्मूला लगाओगे आप लोग तो जो आंसर आएगा that will be the final answer for this. ठीक है, हाँ भाई टेक्निक याद रख लोगे। चार्ज को देखो बस, जहां पे चार्ज का बंटवारा हो जाएगा वहां पे क्या है, पैरेलल है, और जहां चार्ज का बंटवारा नहीं हो रहा वो सीरीज है। बहुत से बच्चों की समस्या आती है कि पता ही नहीं चलता क्या कब सीरीज है कब पैरेलल है, तो आप ये वाले तरीके से सोच सकते हो थोड़ा सा। ठीक है, चलिए भाई मैं बताऊं, सबसे पहले हम सीरीज का फॉर्मूला लगा रहे हैं for series combination, for series combination. कौन कौन है सीरीज में? एक तो 2 माइक्रोफैरेड वाला, एक 3 माइक्रोफैरेड वाला और एक आई थिंक 6 माइक्रोफैरेड वाला है। क्या यही है बेटा सीरीज में? देखो तो सर 3, 6 और 2, 3, 6 और 2 तीनों के तीनों सीरीज में है। फॉर्मूला लगाया सीरीज का, तो 1 upon C for the series equals to 1 upon 2 plus 1 upon 3 plus 1 upon 6। तो 1 upon C for the series बेटा एलसीएम 6 आएगा। एलसीएम क्या 6 आएगा? अरे 2 3 6 का एलसीएम 6 ही होता है बेटा। 2 3 6, 3 2 6, 6 1 6, 6 बाई 6, तो ये होता है 1। तो बेटा सीरीज का जब आपने सॉल्व किया तीनों को तो आंसर मिला कितना, 1 माइक्रोफैरेड। जब आपने तीनों को सॉल्व किया सीरीज कॉम्बिनेशन में, जब आपने तीनों को सॉल्व किया सीरीज कॉम्बिनेशन में तो आंसर आया 1 माइक्रोफैरेड। तो अब हमारे सर्किट को थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया और सर्किट को मॉडिफाई करके कुछ इस प्रकार से बनाया गया। उन तीनों को हटा के एक अकेला इकलौता capacitor जो तीनों का काम बराबरी से कर देगा। तीनों को हटाया मैंने, तीनों को हटा के एक ऐसा capacitor लगाया जो अकेला ही तीनों का काम कर देगा। दिखने में भले तुम्हें वो 1 माइक्रोफैरेड दिख रहा हो, लेकिन ये अकेला इन तीनों के सीरीज कॉम्बिनेशन के बराबर है। दिखने में भले तुम्हें वो छोटा दिख रहा है, लेकिन ये अकेला इन तीनों के सीरीज, सीरीज में वैल्यू कम हो जाती है। एक्चुअली सीरीज कॉम्बिनेशन में कैपेसिटेंस की वैल्यू कम हो जाती है। तो इन तीनों का सीरीज कॉम्बिनेशन वो उस वन वाले के का बराबर है अकेले के, ठीक है। अब बेटा सीधी सी बात है, चार्ज का सप्लाई किया, चार्ज का सप्लाई किया, तुम्हें भी पता है कि अगर Q charge यहां से आया तो इसमें चला गया Q1 और इसमें चला गया Q2, बंटवारा हो गया, तो ये दोनों किसमें आ जाएंगे बेटा फिर पैरेलल में। तो इन दोनों का अभी हमने क्या किया, पैरेलल कॉम्बिनेशन लगाया। तो C for the parallel given by 1 plus 1 यानी कि 2 माइक्रोफैरेड, और यही हमारा नेट कैपेसिटेंस या टोटल कैपेसिटेंस हो जाएगा जो कि हमें रिक्वायर्ड था। यही हमारा बेटा टोटल कैपेसिटेंस है जो रिक्वायर्ड था। Total capacity of the circuit is 2 microfarad की 2 माइक्रोफैरेड ऑप्शन बी हमें दिख रहा है, यही हमारा फाइनल आंसर होगा। 2 माइक्रोफैरेड का ऑप्शन दिख रहा है ना बेटा, हाँ, तो यही है हमारा बिल्कुल फाइनल वाला आंसर। तो इसको छाप लो जल्दी से। पहला सवाल था, इसे थोड़ा प्यार से हल्के से मैंने इसको कराया है, आगे स्पीड को थोड़ा सा बढ़ाएंगे, ठीक है, हो गया बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। देख लो ये सारी बातें, देख लो, देख लो जल्दी से नोट कर लो। हम्म, आगे बढ़े हम लोग और आगे बढ़ के अगला सवाल देखा, बोला गया a parallel plate capacitor with air as the medium between the plates has a capacitance of 10 microfarad. The area of the capacitor is divided to, into two equal half and fit with the two media having the dielectric constants K1 and K2. The capacitance of the system will now be. बेटा ये तो पुराने सवाल आ गया, कोई बात नहीं, हम कर देंगे इसको भी, कोई बड़ी बात नहीं हमारे लिए। बेटा इस केस में C will be epsilon naught upon D K1 A1 plus K2 A2। चलो एक नई चीज बताता हूं इस सवाल से तुम्हें, इस सवाल से एक नई चीज बताता हूं। एरिया का बंटवारा हुआ है ना, किस प्रकार का कॉम्बिनेशन दिख रहा है तुम लोगों के, सीरीज में या पैरेलल में? क्या पूछ रहे हो सर, इसमें कौन सा सीरीज पैरेलल आता है, है ये क्या पूछ रहे हो आप, इसमें कौन सा सीरीज पैरेलल आता है? आता है, जरा देखो बेटा, क्या यही फॉर्मूला लगेगा उसके लिए? देख लो, ऊपर वाले का एरिया A1, नीचे वाले का एरिया A2। क्या यही फॉर्मूला लगना है क्या? यहां पे डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K1, यहां पे डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K2। बहुत ही शानदार सर, एक जगह डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K1, दूसरी जगह डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K2, formula ये बनता है। बंटवारा कर दो इधर भी। <laughs> बंटवारा कैसे sir? Epsilon naught A1 K1 by D plus epsilon naught A2 K2 by D. बेटा एक बात बताओ, क्या ये नेट कैपेसिटेंस है? हाँ सर। क्या ये एक ऊपर वाले का कैपेसिटेंस है? हाँ सर। क्या ये नीचे वाले का कैपेसिटेंस है? हाँ सर। तो क्या ये एक इंडिविजुअली capacitor की तरह बिहेव कर सकता है? हाँ सर, कर सकता है। क्या ये एक इंडिविजुअल capacitor की तरह बिहेव कर सकता है? और ये भी एक इंडिविजुअल capacitor की तरह बिहेव करता है। तो बेटा अगर ऐसी कहानी चल रही है तो क्या बोलूं कि दोनों को पैरेलल कॉम्बिनेशन है ये? क्या बोलूं कि दोनों का क्या है, पैरेलल कॉम्बिनेशन है। इसको बनाना हो तो कुछ इस प्रकार से बना सकता हूं मैं सर्किट में। ये C1, ये C2, लो भाई। हाँ वो तुम सोच नहीं सकते थे ना कि ये ऐसा भी कुछ बन सकता है। सीधी बात, फॉर्मूले से देखा पता चला यार ये तो पैरेलल वाला फॉर्मूला लग रहा है, मतलब इन दोनों का ब्रेक करके ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। उस केस में उसका कैपेसिटेंस आपको निकालना पड़ेगा, although capacitance C1 epsilon naught A1 K1 by D। बेटा यहां पे एरिया will be half बोला गया है, क्या बोला गया है? Divided into two equal parts, divided into two equal half. वैसे तो आप इससे सॉल्व कर लो, मैं मना नहीं करूंगा, मैं बस तुम्हें एक नई बात बताने की कोशिश कर रहा हूं। तुम लोग अगर इससे सॉल्व करोगे बिल्कुल सही आंसर आएगा, कोई गलती नहीं होगी, बेस्ट है बेटा। लेकिन मुझे तुम्हें बताना है कि यह भी देख के तुम बता सकते हो कि capacitor का सीरीज कॉम्बिनेशन है या पैरेलल है। एरिया का बंटवारा जब भी होता है तो पैरेलल में होता है, सेपरेशन का बंटवारा होगा तो सीरीज में बन जाएगा फिर वो, ठीक है। अगर एरिया का बंटवारा होता है तो पैरेलल में, लेकिन अगर सेपरेशन बिटवीन द प्लेट्स का बंटवारा हो जाए तो सीरीज के कॉम्बिनेशन को रिप्रेजेंट करता है। जैसे कि प्लेट्स के बीच का सेपरेशन डी था, छोड़ो भाड़ में गया डी। यहां पे एक डायइलेक्ट्रिक डाल दिया हम लोगों ने, यहां एक हमने डायइलेक्ट्रिक डाला। मैं दो को लेके ही सॉल्व कर रहा हूं ताकि पता चल सके। इसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K1 और इसकी थिकनेस T1। दूसरी जगह एक और डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट मैंने डाला जिसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट हो जाएगा K2 और इसकी थिकनेस हो जाएगी T2। बेटा यहां पे जब मैं C को लिखता हूं तो क्या लिखता हूं मैं, epsilon naught A divide by T1 by K1 plus T2 by K2, ठीक है, ठीक है सर।
एक बात बता बच्चे, <clears throat> एक बात बताना, इसको कैसे करें? हाँ क्या करें, इसको इधर ले आऊं तो epsilon naught A divide by C is equals to T one by K one plus T two by K two. क्या ये बात चलेगी बेटा? क्या ये बात चलेगी? क्या क्या इसमें कोई गलती करी मैंने? देख लो, सेपरेशन को काट रहा हूं मैं, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूं बेटा, सेपरेशन को काट रहा हूं। तो यहां पे एप्सिलॉन नॉट ए को नीचे ले आओ, तो one upon C is equals to T one by epsilon naught A K one plus T two by epsilon naught A K two. मेरे बच्चे क्या ये इंडिविजुअल Capacitor की तरह बिहेव कर सकता है क्या? हाँ सर बिल्कुल कर सकता है। Given by epsilon naught A K one by इसका टी वन। क्या ये इंडिविजुअल Capacitor की तरह बिहेव कर सकता है क्या? कर सकता है sir, epsilon naught A K two by T two. क्या ये सी वन हो सकता है बेटा? क्या ये सी टू हो सकता है बेटा? बोलो हाँ कि ना। अरे यार ये तो इंडिविजुअल Capacitor की तरह बिहेव कर सकता है और वो भी कर सकता है। तो जरा देखो ना, टी वन टी टू को नीचे लेके आओ ना, तो one upon C is equal to one upon epsilon naught A K one by T one plus one upon epsilon naught A K two by T two. मेरे बच्चे क्या कुछ नई बात देखने को मिल रही है हम लोगों को आज? हाँ सर मिल गई। ये सारी बातें हमने पहले कभी सोची ही नहीं थी। आज पता चला कि जब, जब प्लेट्स के बीच के सेपरेशन का बंटवारा होता है तो वो सीरीज कॉम्बिनेशन को रिप्रेजेंट करता है। ये सीरीज कॉम्बिनेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये रिप्रेजेंट कर रहा है पैरेलल कॉम्बिनेशन को। तो भाई ऐसे सवाल आ जाएं तो उनको सीरीज पैरेलल से भी सॉल्व कर सकते हो, बाकी आपके पास डायरेक्ट फॉर्मूले तो है ही सही। अगर सवाल आ जाए तो सीरीज पैरेलल से भी कर सकते हो, बाकी आपके पास डायरेक्ट फॉर्मूले भी है, आप डायरेक्ट फॉर्मूले लगाओ, या मैं नहीं बोलता हूं कि आप यही मेरे हिसाब से करो, ऐसे ही सॉल्व करो, वह आपकी इच्छा श्रद्धा है। मैं इस पर बिल्कुल भी नहीं रोकूंगा टोकूंगा, आप लोगों को बिल्कुल भी ऐसे फोर्स नहीं करा जाएगा कि भाई नहीं आप मेरे मेथड से करो, आपकी मर्जी, आपको जो फॉर्मूला लगाना है वो लगाओ। ये भी वैलिड है बेटा, यहां से भी आंसर आएगा, बिल्कुल आएगा, कौन मना करता है कि नहीं आएगा, सीधा ये लगा दो, तो ये तुम्हारी मर्जी है, ठीक है। <clears throat> जैसे अभी हम मेन क्वेश्चन पे आते हैं फिर से, ये थी बातें, ये थी बातें। तो मैं यही अपने पुराने फॉर्मूले से चलता हूं, ये तो बस तुम्हें एक एडिशनल ज्ञान देना चाहता था, तो वो एडिशनल ज्ञान मिल गया। मैं फिर से इसी पे आता हूं, तो C equals to epsilon naught D divide by C equals to epsilon naught divide by D K one A one plus K two A two. चलो बेटा, एप्सिलॉन नॉट का फॉर्मूला 8.85 होता है, डी प्लेट्स के बीच का सेपरेशन, प्लेट्स के बीच का सेपरेशन सब दे रखा है बेटा, के वन पता है, के टू पता है, ठीक है। कैपेसिटेंस 10 माइक्रोफैरेड का है, जब एयर थी, जब एयर थी तो फॉर्मूला था सी नॉट का epsilon naught A divide by D, it's your 10 microfarad, ठीक है। तो जब एयर थी तो कैपेसिटेंस ये था, अभी डायइलेक्ट्रिक डाल दिया है तो कैपेसिटेंस का फॉर्मूला ये तुम्हारी आंखों के सामने है। देखो भाई क्या आंसर आता है, बताओ जल्दी से।
चलिए भाई, दिमाग लगाया, दिमाग लगा के पता चला कि साहब इन्होंने एरिया को तो बराबर बराबर टुकड़ों में बांटा हुआ है, यानी कि ये हो जाएगा ए बाई टू और ये भी हो जाएगा ए बाई टू। आए हाय क्या बात है, बराबर बराबर का बंटवारा, ए वन ए टू दोनों बराबर हो गए। तो ए वन की जगह ए बाई टू लिखेंगे तो it will be your epsilon naught divide by D K one A by two plus K two A by two. मेरे बच्चे epsilon naught A by two D, अंदर कहानी में K one plus K two चल रहा है। मेरे बच्चे epsilon naught A upon D का वैल्यू दे रखा है, epsilon naught A upon D का वैल्यू टेन माइक्रोफैरेड है, तो मैं लिख रहा हूं यहां पे ten divide by two, K one का वैल्यू कितना, के वन का वैल्यू कितना, के वन का वैल्यू टू है, के टू का वैल्यू फोर है, तो टू प्लस फोर सिक्स होता है। सॉल्व करा, सॉल्व करने से सी का वैल्यू आता है थर्टी माइक्रोफैरेड। यानी कि जब आपने उसके बीच में दो दो प्लेट्स को इंसर्ट किया, दो डायइलेक्ट्रिक को इंसर्ट किया, तो उसकी वजह से उसका कैपेसिटेंस इंक्रीज हो गया। पैरेलल में यही तो होता है, पैरेलल में बेटा यही तो होता है, जब भी पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है कैपेसिटेंस इंक्रीज होता है। अगर आपको कैपेसिटेंस इंक्रीज करना है तो आप क्या करोगे, पैरेलल कॉम्बिनेशन लगाओगे। अगर आपको कैपेसिटेंस इंक्रीज करना है तो आप क्या करोगे, पैरेलल कॉम्बिनेशन लगाओगे। That's it. उम्मीद करता हूं बात समझ आ रही होगी। तो thirty microfarad is this answer. जल्दी से उसको नोट कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। छाप लो जल्दी से, छापो। किया नोट सभी ने? यहां पे आइए, ये लिख लो। लिखा क्या सभी ने? अच्छा चलो ना आगे बढ़ते हैं। और ये वाली बात, ज्ञान की बात, हाँ ये जरूरी है भाई, ज्ञान की बात बहुत जरूरी है। छाप लो इसको जल्दी से। समझ गए ना? जब भी एरिया का बंटवारा होगा तो वो रिप्रेजेंट करेगा पैरेलल कॉम्बिनेशन को, जब भी प्लेट्स के बीच के सेपरेशन का बंटवारा होगा बेटा वो रिप्रेजेंट करेगा किसको, वो रिप्रेजेंट करेगा सीरीज कॉम्बिनेशन को। ठीक है, चलिए भाई एक सवाल और करते हैं। Find the charge on each capacitor. बेटा आपको यहां पे तीन capacitors दिख रहे हैं, आपको समझना है कि इनके ऊपर चार्ज क्या क्या आ सकता है। बैटरी कनेक्ट की है जिसका पोटेंशियल है थर्टी वोल्ट का। चलिए पहले तो ये जान लें सर कि कॉम्बिनेशन कौन कौन से हैं, तो उसके लिए हमने यहां से एक चार्ज को फ्लो कराया, क्यू चार्ज को। ये क्यू चार्ज बहता हुआ गया, इसमें से क्यू चार्ज फ्लो होगा, यानी इसके ऊपर जो चार्ज आएगा वो क्यू हो जाएगा। फिर ये क्यू चार्ज आगे गया तो एक चार्ज यहां पे चला गया Q1, एक चार्ज यहां चला गया Q2, यानी इसके ऊपर चार्ज आएगा Q1 और इसके ऊपर चार्ज आ जाएगा Q2। ये मिलके फिर से यहां निकल लेंगे Q बन के।
मतलब ये दोनों पैरेलल में है और इनके साथ ये सीरीज में है। मैं इनको नाम दे देता हूं, पहला capacitor, दूसरा capacitor और ये तीसरा capacitor. तो मैं लिखता हूं that 2 and 3 are in parallel combination. <clears throat> तो इनको सॉल्व किया, सॉल्व करना तो बेटा 2 और 3 का इक्विवेलेंट 1 अपॉन सी क्या हो जाएगा, <clears throat> parallel है ना बेटा, 4 प्लस का 4 यानी कि 8 माइक्रोफैरेड हो जाएगा। तो सर्किट को रीड्रॉ किया, यहां पे बनाया 4 माइक्रोफैरेड का, यहां पे इन दोनों को हटा दिया, हटा के देखो एक सिंगल capacitor लगाया है। ये हो जाएगा 30 वोल्ट की बैटरी, ये है 4 माइक्रोफैरेड का, उन दोनों को हटा के यहां पे मैंने 8 माइक्रोफैरेड का capacitor लगा दिया बेटा। अब इस पे चार्ज जाएगा क्यू, दूसरे पे भी चार्ज जाएगा क्यू, ध्यान से सुनना बड़ा मजा आएगा। इस पे चार्ज गया क्यू, इस पे भी चार्ज जाएगा क्यू और इस पे भी चार्ज जाएगा क्यू, यानी कि 4 और 8 ये दोनों किसमें आ जाएंगे बेटा, सीरीज में। किसमें आएंगे, सीरीज में। चलिए भाई बेहतरीन, बहुत शानदार। दोनों पे सेम चार्ज आ रहा है यानी दोनों आएंगे अब सीरीज में। बेटा मुझे क्या क्यू निकालना था, हाँ निकालना था बेटा। सीरीज वाला सॉल्व करें तो 1 upon C equivalent is equal to one by four plus one by eight. LCM तो 8 ही आएगा इसका, बट 2 और प्लस 1 करके तो थ्री बाई एट हो जाएगा। बेटा 1 अपॉन सी इक्विवेलेंट थ्री बाई एट है, तो क्या मैं बोलूं कि यहां पे C equivalent eight by three microfarad हो जाएगा। बोलो सही बात है कि गलत बात है? तो पूरे सर्किट को सिंप्लीफाई करके इन दोनों की जगह मैंने एक ऐसा capacitor लगाया, इन दोनों की जगह मैंने एक ऐसा capacitor लगाया जो कि क्या करेगा, ये 30 वोल्ट और यहाँ पे सी इक्विवेलेंट। तो इन तीनों capacitor को हटा के मैंने एक ऐसा capacitor लगाया जो तीनों का काम कर सके। तीनों capacitor को हटा के एक ऐसा capacitor लगाया जो तीनों का काम कर सके। ऐसा क्यों किया आपने? क्योंकि अभी तक मुझे जो फाइंड करना था चार्ज, वो मुझे नहीं मिला। तो चार्ज फाइंड तभी कर पाता जब ये सारे capacitor सॉल्व हो पाते। अब निकालो यहां से चार्ज क्यू, अब क्यू चार्ज निकालो। अब क्या आसान होगा क्यू फाइंड करना? बिल्कुल होगा sir. Q is equals to C equivalent into V, Q is equals to C equivalent into V। लो बेटा क्या ये बात सही है? C इक्विवेलेंट है एट बाई थ्री, लिखो यहां पे एट डिवाइड बाई थ्री, और बेटा V कितना है 30, तो कितना हो जाएगा 80 माइक्रो कूलम। बेटा क्योंकि यहां पे क्या चल रहा है, माइक्रो चल रहा है। माइक्रो को भूल मत जाना यार तुम लोग, माइक्रो का मतलब होता है 10 की पावर माइनस का 6, तो माइक्रो को भूल मत जाना, माइक्रो वाली बातें थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है।
<clears throat> तो बेटा पता चला कि गलत है लेके हम पता निकले नहीं, ये नहीं है ना, पता चला कि जो टोटल चार्ज आ रहा है वो 80 माइक्रोकूलम का निकल रहा है। टोटल चार्ज जो बैटरी सप्लाई कर रही है वो 80 माइक्रोकूलम की है। यही 80 माइक्रोकूलम पहले वाले पे भी जाता है, यही 80 माइक्रोकूलम जो है चार्ज वो पहले वाले पे जाता है। यहां पे देखो पहले वाले पे 80 माइक्रोकूलम का, इधर इस पे भी चार्ज जाएगा 80 माइक्रोकूलम का। लेकिन सर ये 8 माइक्रोफैरेड हमें कब मिला था, जब हमने यहां पे देखा था। तो इस पे 80 माइक्रोकूलम गया, इस पे जा रहा है Q1, इस पे जा रहा है Q2। अब फिर से समस्या सर, इस पे Q1 जा रहा है, इस पे Q2 जा रहा है, ये कैसे निकाले? इसका तो चलो हमने निकाले 80 माइक्रोकूलम, क्या करें? तो इसके लिए मैं फिर से उस वाले सर्किट पे आया बेटा। इन दोनों पे क्या चार्ज होगा वो मुझे नहीं पता, मैं वो पता कर सकता हूं अगर मुझे इनके क्रॉस पोटेंशियल मिल जाए, क्योंकि दोनों पैरेलल में है, दोनों पैरेलल में है, दोनों के क्रॉस पोटेंशियल सेम होगा और Q1 equals to CV formula लगा के हम सॉल्व कर लेंगे। Similarly Q2 equals to CV वाला फॉर्मूला से हम इसको सॉल्व करेंगे। पर पॉइंट ये कि पहले पोटेंशियल तो निकालो इन पे कितना होगा। तो इन दोनों capacitor के अक्रॉस पोटेंशियल निकालते हैं, उसके लिए हम फिर से इसी सर्किट पे आए। क्या बेटा ये 4 माइक्रोफैरेड मोर 4 माइक्रोफैरेड मिलके 8 माइक्रोफैरेड बना था, तो जो पोटेंशियल 8 माइक्रोफैरेड पे आएगा वही पोटेंशियल इस पे भी होगा, वही पोटेंशियल इस पे भी होगा, क्योंकि पैरेलल में है। तो मैंने इस पे पोटेंशियल निकाला तो V equals to Q by C करा तो आंसर मुझे 10 वोल्ट मिला। क्या बेटा चार्ज 80 माइक्रोकूलम का, कैपेसिटेंस 8 माइक्रोफैरेड का, तो V equals to Q by C किया, Q की जगह 80 माइक्रोकूलम, C की जगह 8 माइक्रोफैरेड। बेटा माइक्रो से माइक्रो मर जाएगा, 8 10 से 80 होता है, coulomb per farad is the volt, so 10 volt is the answer for this. तो बेटा इस वाले पे कितना पोटेंशियल आएगा, 10 वोल्ट का, इस पे कितना, 20 वोल्ट का। मैंने बोला था सीरीज कॉम्बिनेशन पे कैपेसिटेंस ज्यादा होता है तो वोल्टेज कम आता है, तो जिसका कैपेसिटेंस ज्यादा उस पर वोल्टेज कम है। देखो 10 वोल्ट का ही है बेटा, जो वोल्टेज इस 8 माइक्रोफैरेड पे है वही वोल्टेज इधर इस पे भी होगा और वही वोल्टेज इधर इस पे भी होगा, क्योंकि ये 8 माइक्रोफैरेड ये 4 माइक्रोफैरेड और 4 माइक्रोफैरेड के पैरेलल कॉम्बिनेशन से बना है। ये 8 माइक्रोफैरेड तभी बना जब हमने इनका पैरेलल कॉम्बिनेशन लगाया। तो मैंने बोला साहब इस पे चार्ज है Q1, इस पे पोटेंशियल आया 10 वोल्ट का, इस पे चार्ज आया Q2, इस पे पोटेंशियल है 10 वोल्ट का। क्यों आया 10 वोल्ट का? क्योंकि साहब ये दोनों पैरेलल में सेम सेम पोटेंशियल रहेगा। तो यहां से Q1 is equals to four into ten किया और पता चला 40 माइक्रोकूलम का चार्ज इधर आ रहा है। Q2 is equals to CV के फॉर्मूले से 40 माइक्रोकूलम का चार्ज यहां पे भी आ रहा है।
तो इस पे आ रहा है 8 माइक्रोकूलम, 80 माइक्रोकूलम का चार्ज, इस पे आ रहा है 40 माइक्रोकूलम का, और इस पे भी आ रहा है कितना, 40 माइक्रोकूलम का चार्ज। सबसे पहला टास्क, हमने टोटल कितना चार्ज निकल रहा है बैटरी से वो निकाला। उसको निकालने के लिए मुझे काम आसान करना था, क्योंकि देखो भाई मैंने बोला था एक सिंगल Capacitor होगा तो हम फटाक से आंसर्स निकालेंगे। एक सिंगल Capacitor की वजह से बेटा, एक सिंगल Capacitor की वजह से हमारा काम देखो कितना आसान हो गया। कहां वो तीन Capacitor थे, एक में चार्ज Q1, एक में Q2, एक में Q, अलग-अलग फाइंड करने पड़ते। तो एक सिंगल Capacitor हमारा काम आसान करता है। हमने टोटल चार्ज कितना निकला, 80 माइक्रोकूलम, ये फाइंड किया। ये 80 माइक्रोकूलम इधर जाएगा, इसमें से भी 80 माइक्रोकूलम जाएगा। फिर आगे गए, चार्ज का बंटवारा Q1 Q2 गया। अरे यार चार्ज का बंटवारा हो गया। अब Q1 Q2 कैसे निकालूं मैं सब, तो Q1 Q2 कैसे निकालें, इसके लिए हमें सोचना था। तो इसके लिए हम आए बीच वाले सर्किट पे। मैंने बोला यार ये Q charge इसमें से भी जा रहा है, इसमें से भी जा रहा है, क्योंकि ये क्या थे, सीरीज में थे। क्योंकि ये सीरीज में थे तो ये जो Q charge यहां से निकला वो इसमें से भी गया, इसमें से भी गया। Q का वैल्यू हम निकाल चुके हैं, तो मैंने इसके अक्रॉस पोटेंशियल निकाला बेटा, 8 माइक्रोफैरेड वाले के अक्रॉस पोटेंशियल निकाला। ऐसा क्यों किया सर आपने? पोटेंशियल इसलिए निकाला मैंने इसके अक्रॉस क्योंकि जो पोटेंशियल इस पे होगा वही पोटेंशियल इस पे और इस पे भी होगा, क्योंकि इन दोनों का कॉम्बिनेशन ये है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन ये है, तो जो पोटेंशियल इसका वही पोटेंशियल इसका भी और इसका भी। समझ रहे हो बात को? और ये दोनों वैसे ही पैरेलल में, पैरेलल में तो जो पोटेंशियल इस पे आएगा वही पोटेंशियल इस पे आना चाहिए। तो इसके ऊपर क्रॉस, इसका क्रॉस जो पोटेंशियल आया वो 10 वोल्ट का था, तो बेटा यहां पे भी 10 वोल्ट, यहां पे भी 10 वोल्ट। अब तो मुझे चार्ज निकालना था, तो चार्ज होता है सीवी, सी पता है, वोल्टेज पता है, तो Q1 equals to CV 40 microcoulomb. इस पे भी देखो Q equals to CV 40 microcoulomb. बेटा क्या ये 40 प्लस 40 80 होता है? बिल्कुल होता है। तो Q is equals to Q1 plus Q2 को भी ये सेटिस्फाई कर रहा है। Q is equals to Q1 plus Q2 को ये सेटिस्फाई कर रहा है, 40 प्लस 40 80 होता है। ठीक है, तो find the charge on each capacitor, बिल्कुल हमने फाइंड किया सर, बिना किसी झंझट के, बिना किसी समस्या के। सो उम्मीद करता हूं बात आपको समझ आ रही होगी। तो इसको जल्दी से छाप लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसको जल्दी से नोट कर लीजिए मेरे बच्चे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। क्लियर है ये बातें सभी को? चलिए भाई शाबाश, तो हमारा आंसर आ चुका है और अब हम आगे बढ़ेंगे अपने अगले सवाल के। और बेटा अगले सवाल में दो ही Capacitor है, ठीक है, तो फटाक से चीजें खत्म करते हैं। क्या करें? सबसे पहले इक्विवेलेंट, कैसा कॉम्बिनेशन है बेटा दोनों का, सब कुछ फाइंड करना है इसमें, सब कुछ फाइंड करना है। तो बेटा पहली बात तो दोनों को देखा तो ऐसा लगा जैसे सीरीज कॉम्बिनेशन है। हाँ बहुत बढ़िया, तुम्हें क्या लगा गाना गाऊंगा क्या मैं? ना रे।
और सीरीज में तो बच्चा बच्चा जानता है कि वन अपॉन सी इक्विवेलेंट होता है one upon three plus one upon six. LCM तो तुम भी जानते हो सिक्स आएगा, लेकिन थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस सिक्स वन ज़ा six, it will be three by six. तो सी इक्विवेलेंट होता है बेटा सिक्स बाई थ्री, यानी कि टू। बेटा यूनिट माइक्रोफैरेड, माइक्रोफैरेड, तो ये भी माइक्रोफैरेड। तो पहला आंसर आ चुका है इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस टू माइक्रोफैरेड। सीरीज में थे, डायरेक्ट फॉर्मूला लगाया, आंसर आ गया। Find the charge on each capacitor. बेटा क्या मैं बोलूं कि दोनों को हटा के एक ऐसा capacitor लगा डाला जिसपे कि जो क्या करेगा, पंद्रह वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट करने पे सेम काम करेगा। बेटा दोनों को हटा के एक ऐसा capacitor लगा डाला जो दोनों का काम कर सके। सर दिखने में तो छोटा लग रहा है उनसे, पर सर एक बात सुनो बच्चे, सीरीज कॉम्बिनेशन कैपेसिटेंस को घटा देता है, डिक्रीज कर देता है। सीरीज कॉम्बिनेशन कैपेसिटेंस को डिक्रीज करता है, पैरेलल कॉम्बिनेशन कैपेसिटेंस को इंक्रीज करता है। अगर आपको किसी भी सर्किट में, अगर किसी भी सर्किट में कैपेसिटेंस को डिक्रीज करना है तो सीरीज कॉम्बिनेशन लगा दो, अगर आपको कैपेसिटेंस इंक्रीज करना है तो पैरेलल कॉम्बिनेशन लगा दो। समझ रहे हो ना बात को? तो बेटा इन दोनों को हटा के मैंने यहां पे एक लगा दिया। अब मैंने बोला कि साहब क्यू चार्ज यहां से निकाल दीजिए। बेटा यही क्यू चार्ज इस पे जाएगा, बिल्कुल जाएगा। Q equals to C equivalent into V, बहुत शानदार। तो बेटा कितना बोलो, V कितना, पंद्रह वोल्ट का, तो लगाओ। सो टू इंटू पंद्रह यानी कि आएगा थर्टी माइक्रो कूलम। तो बेटा कितना चार्ज निकल रहा है सर्किट से, थर्टी माइक्रो कूलम। क्या यही थर्टी माइक्रो कूलम इसमें भी जाएगा? हाँ सर बिल्कुल जाएगा। और क्या यही थर्टी माइक्रो कूलम इसमें भी जाएगा? हाँ सर बिल्कुल जाएगा, बिकॉज सीरीज कॉम्बिनेशन है। जब तक चार्ज का बंटवारा नहीं हो जाए हम कुछ नहीं करते। तो दोनों पे कितना चार्ज आएगा, दोनों के पास चार्ज होगा सर थर्टी माइक्रोकूलम का और थर्टी माइक्रोकूलम का। तो क्या बोल रहा है, charge on each capacitor thirty microcoulomb. पहले वाले का आंसर टू माइक्रोफैरेड। अगला सवाल, potential difference on each capacitor. बेटा इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस मैंने बोला V1 आएगा, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस V2 आएगा। तो बेटा क्या आपको पता है इसका कैपेसिटेंस? हाँ पता है। क्या आपको पता है इस पे कितना चार्ज है? हाँ पता है। क्या आपको पता है इस पे कैपेसिटेंस? पता है। क्या इस पे कितना चार्ज है? ये भी पता है। तो Q इक्वल्स टू CV से यहां पे बोला Q is equals to C1 V1। तो बेटा 30 is equals to 3 into V1। तो बेटा V1 हो जाएगा 10 वोल्ट। इसके लिए सॉल्व किया तो Q is equals to C2 V2। बेटा Q कितना, 30 is equals to 6 times of V2, तो V2 हो जाएगा बेटा 5 वोल्ट।
तो क्या बोल रहा था, what is the potential difference across each capacitor? पहले वाले के अक्रॉस है 10 वोल्ट का, दूसरे के अक्रॉस है 5 वोल्ट का। लो भाई ये भी लिख दिया मैंने, potential difference on each capacitor. अगला सवाल बोलता है एनर्जी स्टोर बताओ कितना होगा 6 माइक्रोफैरेड में। अरे सर एनर्जी स्टोर का फॉर्मूला तो बड़े अच्छे से आता है, इसमें कितनी एनर्जी स्टोर होगी 6 माइक्रोफैरेड वाले में? बेटा energy per unit density, energy density नहीं, सिर्फ एनर्जी स्टोर। तो capital U is equal to half C V का स्क्वायर। 6 माइक्रोफैरेड की बात कर रहे हैं इसलिए सी टू we to का स्क्वायर लिख दिया मैंने। तो हाफ बेटा सी टू बोले तो 6, माइक्रो बोले तो 10 की पावर माइनस का 6, सी टू का वैल्यू 6 माइक्रोफैरेड है, माइक्रो बोले तो 10 की पावर माइनस का 6, वी टू कितना 5, तो 5 का स्क्वायर 25 होता है। सो 2 3 6, ये हो जाएगा बेटा 75 इंटू 10 की पावर माइनस का 6 जूल, यानी कि 75 micro joule is the energy stored in the 6 microfarad capacitor. वैसे ही आप एनर्जी स्टोर निकाल सकते हो 3 माइक्रोफैरेड वाले के लिए भी, वैसे एनर्जी आप निकाल सकते हो 3 के लिए, तो यहाँ पे half C one V one square करना, तो आपको यह भी पता चल जाएगा कि 3 माइक्रोफैरेड वाले में कितनी एनर्जी स्टोर हो रही है। क्लियर रहेगी बेटा बातें, समझ रहे हो चीजों को धीरे धीरे? अभी शुरुआत है, प्यार से चलते हैं, धीरे धीरे चीजों को समझते हुए चलते हैं। दो, दो ही सर्किट दे रहा हूं, इससे ज्यादा नहीं दे रहा हूं। अगले सेशन में कॉम्प्लेक्स सर्किट्स आएंगे, वहां पे बहुत सारे ऐसे capacitors होंगे, उनको देखना पड़ेगा। तो वो अलग-अलग तरीके हैं उनको सॉल्व करने के। किरचॉफ का लॉ आएगा अगले सेशन में, तो ये सारी चीजें हम देखेंगे जहां पे combination of capacitor को पार्ट 2 करेंगे, जहां पे और क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो इसको नोट करो जल्दी से, जल्दी से इसको नोट करो, ठीक है। अच्छा जी, बहुत बढ़िया। तो बेटा यहां पे हमारा सेशन होता है समाप्त, और उम्मीद करता हूं कि जो आज मैंने आपको combination of capacitors बताया वो आपको समझ आया होगा। पता चलिए डेरिवेशन आपके स्कूल के लिए इंपॉर्टेंट है, जेई में कोई डेरिवेशन नहीं पूछेगा, जेई में तो ऐसे सर्किट देगा। सर्किट और अभी कॉम्प्लिकेटेड है, वो आगे आने वाले हैं, तो इसके लिए बिल्कुल भी मत घबराना कि सर ये क्या हो गया। हो सकता है तो मैं एक सेशन और ले लूं जिसमें आपको सिर्फ सर्किट सॉल्विंग के ही क्वेश्चंस कराऊंगा। तो सर्किट सॉल्विंग थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड पड़ जाता है, बच्चों को लगता है ऐसा कि कॉम्प्लिकेटेड होगा, लेकिन ट्रस्ट में बच्चे बड़ा आसान है। कुछ कॉन्सेप्ट्स मैं आपको सिखाऊंगा, उससे आप चुटकियों में सर्किट को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें अपने अगले लेक्चर में होगी। बाकी हाँ, अगर आपको वीडियो दोबारा देखना है तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पे आ जाइए, वहां पे आप लेक्चर देखिए, पीडीएफ, डीपीपी का जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगा, प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, तो हर एक चीज वेबसाइट पे अवेलेबल है। और ये सिर्फ जेई के लिए नहीं, बाकी और भी कोर्सेज आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगे। तो अगर आपका कोई दोस्त, भाई बंधु, सगा सहेली कोई भी अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं फॉर एनी कॉम्पिटेटिव एग्जाम, तो आप उनको रिकमेंड कर दो कि magnet brains ज्वाइन कर लें।
क्योंकि यहाँ पे आपको सारे कोर्सेज एब्सोल्युटली फ्री मिलेंगे, कोई कूपन कोड नहीं है बेटा, कोई सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है, हर एक चीज हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप <clears throat> ले लीजिए, देख लीजिए, एक बार वेबसाइट विजिट करके जरूर देखिए, ये आपके लिए फायदेमंद होगा, ठीक है। बाकी चैनल पे नए हो तो वो जो लाल बटन है उसको दबा दो अभी के अभी, और उसके बगल में जो बेल आइकन है वो भी प्रेस कर दो, सो that कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो। और अपने दोस्तों तक ये बात जरूर पहुंचा देना कि भाई Magnet Brains पे ही आपको क्वालिटी एजुकेशन मिल रहा है, वो भी एब्सोल्युटली फ्री, ताकि ज्वाइन करें, ताकि उनको भी वो सारे बेनिफिट्स मिल सकें जो आप लोगों को मिल रहे हैं, ठीक है। और सेशन अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। एंड आई थिंक बस इतनी ही बातें थी हमारे आज के इस सेशन के। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।